Hello friends, online classes YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आज का जो video मैं लेके आई हूँ कम्प्यूटर gk की मोस्ट इम्पॉर्टेंट दस हजार क्वेश्चंस की जो हमने सीरीज चला रखी है उसका आज हम करेंगे पार्ट एट करेंगे। और इससे पहले इसके सात video ऑलरेडी हम कर चुके हैं, तो आप उनको जरूर देख लीजिएगा क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो हम इन सीरीज में कवर करेंगे। आपने कंप्लीट दस हजार क्वेश्चंस की सीरीज देख ली तो फ्रेंड्स कम्प्यूटर का एक भी क्वेश्चन इन video से बाहर नहीं पड़ेगा। सेशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ देखो स्क्रीन पे आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। आपको करना क्या है, इसी तरह से सारे क्वेश्चंस का आपको आंसर बताना है। जिस किसी क्वेश्चन का आंसर आता है, इनकेस कोई क्वेश्चन का आंसर आप गलत कर देते हो तो उसमें ज्यादा फोकस करना है ताकि एग्जाम में गलती ना करो। आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कम्प्यूटर अशुद्धि को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है बिट, बाइट, बग या फिर प्रोब। तो कम्प्यूटर अशुद्धि की बात करें तो इसे हम कहते हैं बग कहते हैं। क्या कहते हैं? Bug, option C. Next question, computer hardware में जो सिलिकॉन का बना होता है आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार में रख सकता है, वो क्या कहलाता है? ऑप्शन है डिस्क, चिप, चुंबकीय टेप या फिर फाइल। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, चिप इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बताना है कि इनमें से कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि डेटा जो है उसको इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है। ऑप्शन है प्रोसेसर या फिर कम्प्यूटर का या फिर केस खाने का या फिर स्टाइलस। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा प्रोसेसर, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोसेसर, ऑप्शन ए। वैसे तो देखते ही आना चाहिए। तो अच्छा ये बताओ कम्प्यूटर प्रोसेस जो है इसके द्वारा यहाँ पे आपको बताना है कि कम्प्यूटर प्रोसेस के द्वारा कौन सी डैश इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, किसको इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किया जाता है। ऑप्शन है नंबर, प्रोसेसर और या फिर इनपुट का पता या फिर डाटा। तो फ्रेंड्स जो डाटा होता है उसको कन्वर्ट करते हैं कम्प्यूटर प्रोसेस के द्वारा, जो डाटा होता है वो इंफॉर्मेशन में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बताओ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। आपको बताना है एटीएम जो है ये क्या होता है। एटीएम एटीएम का तो सभी को पता होना चाहिए। एटीएम जो है ये क्या होता है, बिना स्टाफ के नकदी देना। अब क्वेश्चंस की बात करें तो कई बार जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो किस तरह से पूछे जाते हैं, जो फुल फॉर्म पूछी जाती है, जैसे एटीएम है तो इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो फ्रेंड्स इसके लिए देखो आपको करना क्या है, एक फुल फॉर्म वाला video मैंने डाला था तो वो आप जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि देखो उसमें क्या है, मैंने सारी जितनी भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है ना उनको सबको कवर किया है। तो चलो अब हम बात करते हैं एटीएम की फुल फॉर्म के बारे में। तो एटीएम की फुल फॉर्म होती है automated teller machine. Automated teller machine इसकी फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट, डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ बताओ क्या है। डाटा प्रोसेसिंग, डाटा प्रोसेसिंग की बात करें तो इसका अर्थ होता है वाणिज्य उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना, ये इसका कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीपीयू के उस भाग का बताओ कि सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट्स जो हैं इसकी गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है वो निम्नलिखित में से कौन सा है। ऑप्शन ए कह रहा है motherboard, coordination board, control unit या फिर अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, control unit option C. Next question, database जो है इसमें डैश फील्ड्स कैलकुलेशन करने के लिए प्रयुक्त नंबर स्टोर करते हैं। तो जो डाटाबेस है ना इसमें जो न्यूमेरिक होता है, तो देखो नाम में ही आ रहा है न्यूमेरिक, तो ये क्या करते हैं फील्ड्स कैलकुलेशन ये करने के लिए नंबर स्टोर करते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर में जाने वाला जो डाटा है उसे हम क्या कहते हैं। ऑप्शन है आउटपुट, एल्गोरिथम, इनपुट या फिर कैलकुलेशन। तो कंप्यूटर में जाने वाला जो डाटा होता है उसे हम कहते हैं इनपुट कहते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनपुट जो है इनपुट उसका आउटपुट में रूपांतरण यानी कि इनपुट का आउटपुट में कन्वर्ट होना जो है ये किसके द्वारा किया जाता है। ऑप्शन है पेरिफेरल, मेमोरी, सीपीयू या फिर इनपुट आउटपुट यूनिट। तो राइट आंसर हो जाएगा इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण जो है वो किसके द्वारा किया जाता है, सीपीयू के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर क्या है। ऑप्शन ए कह रहे हैं एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है या फिर पावर मशीन है या फिर मानव मशीन है या फिर विद्युत मशीन है। तो सर देखो कंप्यूटर की अपन बात करते हैं तो कंप्यूटर जो है वो एक क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, यहाँ आपसे पूछा गया है कंप्यूटर की विशेषताएं या कार्य जो है वो निम्नलिखित में से एक नहीं है। तो यहाँ पे बताना चार ऑप्शंस में से एक ऐसा ऑप्शन है जो कि कंप्यूटर की विशेषताएं या फिर हम कहें कंप्यूटर का कार्य नहीं है।
ऑप्शन ए कह रहे हैं डाटा संकलन, डाटा संचयन, डाटा आकलन या फिर डाटा निर्गमन। तो देखते ही आंसर आना चाहिए, इजी सा क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डाटा आंकलन, option C. Next question, computer में डेटा किसे कहा जाता है? संख्या को, चिन्ह को, दी गई सूचनाओं को या फिर चिन्ह व संख्यात्मक सूचनाओं को। तो चिन्ह और संख्यात्मक सूचनाएं जो होती हैं उसे हम कहते हैं डेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कम्प्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है? डेटा को, संख्याओं को, चिन्ह को या फिर एकत्रित डेटा को। तो एकत्रित डेटा जो होता है उसे क्या कहते हैं? इंफॉर्मेशन यानी सूचना कहा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे बताना है कि निम्न में से कौन सीपीयू का भाग है? कीबोर्ड, प्रिंटर, टेप या फिर एएलयू। तो जो एएलयू है ना, ये किसका भाग है? सीपीयू। फ्रेंड्स, इस सीपीयू की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और यहाँ पे ये जो एएलयू लिखा हुआ है इसकी फुल फॉर्म होती है एल्गोरिथम लॉजिक यूनिट। ठीक है, चलो नेक्स्ट, यहाँ बोला है कि ईडीपी क्या है, यानी कि ईडीपी की एक तरह से फुल फॉर्म पूछी गई है। तो ईडीपी की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। क्या होती है? Electronic data processing. Next question, computer में सीपीयू की फुल फॉर्म बताना है। तो सीपीयू के पिछले क्वेश्चन में मैंने डिस्कस कर ही दिए, मैंने आपको बताया है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है ये फुल फॉर्म है सीपीयू की। सीपीयू जो है इसे कम्प्यूटर का क्या कहते हैं? मस्तिष्क यानी कम्प्यूटर का ब्रेन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एएलयू की फुल फॉर्म जो है वो भी मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अब देख लो कौन से ऑप्शन में है, तो ये है ऑप्शन ए में, arithmetic logic unit, option A. Next question, CPU निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए कह रहा है चिप या फिर बॉक्स या फिर सर्किट या फिर पेरिफेरल। तो सीपीयू क्या है? चिप है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कम्प्यूटर द्वारा किया गया बुनियादी कार्य यानी कि बेसिक ऑपरेशन क्या है? आंकिक कार्य, तार्किक कार्य, डेटा संग्रहण या फिर ऑल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑल, ये सभी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो, कम्प्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? तो मैंने आपको बताया था जो ये सीपीयू है ना, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसकी फुल फॉर्म होती है, इसे हम कहते हैं कम्प्यूटर का दिमाग। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बताना है, वीडीयू एवं कीबोर्ड संपर्क के बीच स्थापित करता है। वीडीयू और जो कीबोर्ड संपर्क के बीच स्थापित करता है, ऑप्शन ए कह रहा है प्रिंटर, माउस, सीपीयू या फिर टर्मिनल। तो राइट आंसर हो जाएगा सीपीयू। तो इजी सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है तो। चलो आपको बताना है कि कम्प्यूटर एक ऐसा उपकरण है जो सिर्फ गणक ही नहीं बल्कि मतलब ऐसा नहीं है कि भाई सिर्फ गणना ही करता हो, इसके अलावा और भी जो डैश सूचनाओं को संसाधित करने वाला साधन है। तो देखो कम्प्यूटर की बात करें तो कम्प्यूटर एक ऐसा उपकरण है जो कि गणना तो करता ही करता है, उसके अलावा ये गणितीय और अगणितीय जो है इन सूचनाओं को भी संसाधित करने वाला क्या है, सोर्स है। तो right answer option D. Next question, मन मानव मन और कम्प्यूटर जो है इसमें से किसकी गति ज्यादा तेज होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ये तो देखो वैसे कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है कि मानव मन और कम्प्यूटर की बात करें ना तो इनमें कंपैरिजन करें तो जो स्पीड है वो होती है मानव मन की तेज होती है, क्योंकि आप भी अच्छे से जानते हो अपना दिमाग जैसे कुछ सोचने लगता है, अपना मन कुछ सोचने लगता है, तो एक सेकंड में हमारा जो मन है वो कहाँ से कहाँ चला जाता है, तो सबसे तेज होती है। नेक्स्ट, यहाँ पे आपको बताना है जो सीपीयू है ना, केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई यानी सीपीयू, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसका जो काम है वो क्या है, इसका काम क्या होता है? सीपीयू का काम होता है देखो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो यहाँ पे देखो ये तो सारे ऑप्शंस गलत हैं, क्योंकि जो यहाँ पे ये कह रहा है कि अंकगणितीय परिकलन करने का काम होता है, बिल्कुल नहीं। दो राशि जो होती है उनके मानों की तुलना करना, ये भी नहीं। उसके बाद ये जो कृत्रिम स्मृति है उसमें वांछित डाटा जो है उसकी खोज करना, ये भी नहीं। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, जब तीनों ही नहीं तो तो ऑब्वियस की बात है राइट आंसर होगा option D. Central processing unit के बारे में ऑलरेडी मैंने समझाया हुआ है। वीडियो पसंद आया हो तो आज की भी इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन करेंगे। वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकॉन पे क्लिक कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.